तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कल अपना चेन को क्लीन किया था पूरे प्रॉपर तरीके से। आगे का जो chainsprocket है उसका जो कवर होता है ताकि डस्ट अंदर ना जा पाए, उसको हमने निकाल दिया था ताकि ये चेन अच्छे से प्रॉपरली क्लीन हो पाए। लेकिन मैंने एक बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि चेन क्लीन करने के बाद मैंने चेन को अच्छे से वॉश भी किया था और जो पानी है वो अच्छे तरह से सूखने के लिए टाइम लगता है। इसके वजह से मैंने सोचा कि इसको बाद में, मतलब कल सुबह या फिर दोपहर के टाइम मैं उसको कवर लगा के चेन स्प्रे कर दूंगा, ल्यूब लगा दूंगा। लेकिन मैंने जैसे ही आके सुबह देखा गाड़ी का हालत क्या है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं engineoil कैसे थोड़ा-थोड़ा करके लीक हो रहा है, जो कि बहुत ही गलत बात है। अगर ऐसा हुआ तो आपका engineoil अगर कम हुआ, engine में जितना ऑयल होना चाहिए, तो आपके engine में क्या प्रॉब्लम हो सकता है वो आपको अच्छे से पता ही होगा। तो आप गौर करके ध्यान से जब आप चेन क्लीन कर रहे हो, अगर आप आगे का स्पॉकेट का कवर अगर खोल रहे हो तो फिर उसको क्लीन करने के बाद उसको लगा दीजिए। अगर नहीं लगा रहे हो तो फिर आपके engine में से प्रॉब्लम हो सकता है। और एक बात, अगर आप आगे का chainsprocket का कवर ओपन करके स्टार्ट भी करते हो तब भी ये engine ऐसे लीक होता है। अगर आप चाहे तो हमारे जो बड़े यूट्यूबर है बुलेट सिंह बोईसर, उन्होंने भी अपने गाड़ी का chainsprocket को, मतलब चेन को क्लीन करने के लिए आगे का स्पॉकेट खोला हुआ था, तो जैसे उन्होंने सेल्फ मारा तो यहाँ से engine उनका भी लीक करने लग गया। तो आप समझ सकते हैं। तो ऐसा कभी भी ना करें कि जब भी आप chainsprocket को क्लीन करते हो तो आगे का स्पॉकेट अगर ओपन करते हो तो फिर उसको ओपन ज़्यादा टाइम तक ना रखें और ना ही कवर लगाए बिना engine को स्टार्ट मत करें। That's all.